जय श्री राधे। सर्वप्रथम तो आपको यह बता दूं कि दीपक क्यों जलाया जाता है। एक छोटी सी कहानी बताऊंगा कि सूर्य देखिए आप नियत समय पे आता, नियत समय पे चला जाता। उदय का समय निश्चित है और अस्त का समय निश्चित, लेकिन चंद्रमा का उदय और अस्त का समय निश्चित नहीं है। इसी बात के विचार विमर्श के लिए एक सभा हुई देवताओं के मध्य में, गणपति जी उसके अध्यक्ष रहे। जब ये प्रश्न आया कि सूर्य के बाद कौन उनके पद को संभालेगा चंद्रमा के आने तक, तो फिर सभी देवी देवताओं ने मना कर दिया। छोटा सा दीपक वहां पर विराजमान था कोने में, उसने कहा प्रभु यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं इस कार्य को मैं संभाल सकता हूं। इस छोटी सी बात को सुनकर सारे देवी देवता मुस्कुरा दिए, व्यंग्यात्मक हंसी हंसने लगे। गणेश जी ने पूछा कि भाई तुम बहुत छोटे इतने पूरे विश्व को प्रकाश कैसे कर पाओगे? तो छोटे से दीपक ने उत्तर दिया। इस उत्तर के बाद भगवान महागणपति ने क्या आशीर्वाद दिया ये सुनिए। दीपक ने कहा प्रभु मैं अकेला नहीं, मेरे से सैकड़ों दीपक यदि सायंकाल किसी के द्वार पर जलेंगे तो वो घर प्रकाशित होगा और मेरे से हजारों दीपक जब जलेंगे तो पूरा विश्व प्रकाशमान हो जाएगा। इस सुंदर सी बात को सुन गणपति ने उनको आशीर्वाद दिया कि चूंकि मैं प्रथम पूजनीय हूं लेकिन मेरे पहले भी आपकी पूजा होगी। तो ये दीपक जलाने का फल है। दूसरा दीपक हम कर्म साक्षी भी कहते हैं। जब कोर्ट में जाते हैं तो जज हमसे पूछता है ना कि भाई कोई साक्षी है, कोई गवाह है। उसी प्रकार जब हम यमराज की कोर्ट में खड़े होंगे तो भी पूछेंगे, तो हम बताएंगे दीपक के समक्ष हमने ये कार्यक्रम अनुष्ठान किया था। तो दीपक इसलिए कर्म साक्षी माना जाता है। दीपक अवश्य प्रज्वलित करिए। दीपावली के पूजन में शुद्ध गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाना है अथवा तिल्ली के तेल का दीपक। कहाँ लगाना है आपको ये विचार करिएगा। ईशान कोण में चूंकि भगवान का वास होता है, ईशान कोण पूर्व में आपको पूजन करना है तो महालक्ष्मी के सीधे हाथ तरफ आपको शुद्ध घी का दीपक और उल्टे हाथ तरफ तिल्ली के तेल का दीपक लगाना है। ये तो दीपक लगाने वाली होगी। दिशा किस तरफ रखेंगे दीपक की? यदि आप लंबी बत्ती का दीपक लगाते हैं तो दीपक का मुख होना चाहिए कहाँ पर? आपके पूर्व दिशा में। क्यों? पूर्व से सूर्य उदय होता है तो हमें हमारे भाग्य का उदय करना है, इसलिए वो दिशा भी उदय तरफ होना चाहिए। गलती से पश्चिम में ना लगाएं, पश्चिम में अस्त होता है तो हमारा भाग्य भी अस्त होगा। दक्षिण में भी नहीं लगाना है, आपको दिशा रखना है पूर्व की। ये विचार आप रखिएगा। श्री राधे।